119 वे वार्षिक सत्र में आप सभी को मिलकर साथ अर्ष में बहुत बहुत आनन्द और हर्ष होता हैं। मित्रो आज मैं आपका पूरी टीम के साथ मंच पर बैठा हूं। श्री संजी अगरवाल जी, हैमन जी, राजीव जी, रंजित जी और ये पूरा सभागार खीचो खीच आप लोगों के मन से वार्षिक सत्र में आने से बढ़ा हुआ है। मेरे मन में भी था लंबी बातचीत करेंगे, मगर जैसा आप सब जानते हैं, कल स्री रटन ताता का नीधन हो गया, और आज मुझे वहाँ मुंबई जाना पड़ रहा है। सबसे पहले तो मैं रतन ताता जी को बहुत मन पुर्वक सरद्धानजली देता हूँ। रतन ताता जी मेरा उनसे व्यक्तिगत भी गहरा परिचर रहा, परंतु न केवल भारतिय उद्ध्योग जगत के, पूरे विश्व के एक सन्मानिय उद्ध्योजग रहे। ताता समू का नित्रुत्व करना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। परंतु उन्होंने ताता समू का नित्रुत्व ऐसे समय में समाला, जब ताता समू को अनेक प्रकार के परिवर्तन करनेया जरूरी था। और धायरिय पूर्वक बारीकी से अध्यायन करकर ताता समू के सारे उद्ध्योगों को और काम करने की पध्धती को दोनों को उन्होंने परिवर्तीत किया। और पहले की तरह आज भी ताता समू भारत के उद्ध्योग जगत में एक ध्रूव तारा बनकर है उसमें रतन ताता जी का बहुत बड़ा योगदान है। देश के अंदर सूचिता के साथ अपने उद्ध्योग का अपने समू का विकास करना, देश के सारे काईदे कानून और रूल्स रेगुलेशन इसका पून तयब पालन करते हुए अपने उद्ध्योग समू को प्रमुक स्थान पर बनाए रखना, और इसके साथ साथ अपने ट्रस्ट के माध्यम से देश की सभी समस्याओं का समधान करकर एक अच्छा समाज बनाने का प्रयास भी करना चाहे अनुसंदान का ख्षेत्र हो चाहे मेनेजमेंट का ख्षेत्र हो चाहे एज्यूकेशन का ख्षेत्र हो चाहे कैंसर के इलाज की सारी सुविधाओं को देश के हर हिस्से में पहुचाना हो रतन ताता जी के नेत्रुतों में ताता समू ने इसको बहुत अच्छे से करकर दिखाया है। पत दर्सक बनेगी, रास्ता बताती रहेगी, इसका मुझे भरोसा है। मैं आज इस्वर से प्रातना करता हूँ कि उनकी आत्मा को परम सान्ती अरपन करने का काम करें।